नमस्कार दोस्तों, CIBIL score आप कैसे इंक्रीज करोगे और वो भी आठ सौ प्लस। मेरे यूट्यूब में बहुत सारा कमेंट्स आते हैं जहाँ पे कोई कोई ये सवाल करता है, सर मेरा CIBIL score तो अच्छा है सेवन फिफ्टी है, मगर इसको मैं आठ सौ प्लस करना चाहता हूँ। मेरा यूट्यूब लाइव सेशन जब चलता है कोई कोई ये सवाल करते हैं, सर मेरा CIBIL score सेवन फोर्टी है, सेवन फिफ्टी है, इसको मैं आठ सौ प्लस करना चाहता हूँ, कैसे करें? CIBIL score खराब है, कैसे आप इंप्रूवमेंट करोगे? इसके लिए मैं बहुत सारा वीडियोज मैं बनाया हूँ। CIBIL score को आठ सौ प्लस लेके जाना चाहते हो और भी आप इंक्रीज करना चाहते हो, कैसे करोगे, ये वीडियो उन लोगों के लिए स्पेशली है। हाँ, इस वीडियो में मैं जो टिप्स शेयर करेंगे वो टिप्स फॉलो करके जिनका CIBIL score खराब है वो भी इंक्रीज कर सकते हैं। यहाँ पे मैं जो टिप्स देंगे ये फॉलो करके हर किसी का CIBIL score आठ सौ प्लस हो जाएगा, इसका गारंटी मैं नहीं दे सकता हूँ, मगर सारा टिप्स आप सही तरह से फॉलो करोगे तो आपका CIBIL score seven fifty plus हो सकता है। What is CIBIL score, ये आपको जरूर पता होगा। CIBIL score एक थ्री डिजिट का नंबर है। यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट ये है, ये स्कोर तीन सौ से लेके नौ सौ तक होता है। यहाँ पे मैं आठ सौ प्लस CIBIL score का बात कर रहा हूँ। हाँ, किसी का CIBIL score नौ सौ प्लस नहीं हो सकता है क्योंकि स्केल नौ सौ तक है। What is good CIBIL score, कौन सा ऐसा स्पेसिफिक स्कोर है जिसको आप गुड CIBIL score कहोगे? ऐसा कोई स्पेसिफिक CIBIL score नहीं है जिसको आप गुड CIBIL score कहोगे, मगर हर कोई bank seven fifty plus CIBIL score होने से हर किसी कस्टमर को लोन दे देते हैं आसानी से, इसीलिए सेवन फिफ्टी प्लस स्कोर रहने से उसको गुड CIBIL score आप कह सकते हो। अब बात आता है सेवन फिफ्टी प्लस स्कोर में हर किसी को जब लोन मिल जाता है, हर बैंक से लोन मिलता है, तब आठ सौ प्लस CIBIL score होने का क्या जरूरत है? देखिए, कोई कोई पॉपुलर बैंक ये बोलता है कि आपका CIBIL score सेवन एटी प्लस रहे तो आपको और भी कम रेट ऑफ इंटरेस्ट में लोन देंगे, और यहाँ पे फ्लेक्सिबल टर्म्स एंड कंडीशन भी मिल जाता है। तो इसीलिए आपका CIBIL score जितना ज्यादा हो उतना ही अच्छा है लोन मिलने के लिए। ट्रांसयूनियन CIBIL किसी का CIBIL score मैनुअली कैलकुलेट नहीं करते हैं। CIBIL score कैलकुलेट करने के लिए उन्होंने एक एल्गोरिदम फिट करके रखा है जो कस्टमर का डेटाबेस के बेसिस में ऑटोमेटिकली कैलकुलेट होता है। उनका जो एल्गोरिदम है वो हर किसी को नहीं बताते हैं, ये उनका सीक्रेट प्रॉपर्टी है, मगर इनका जो बेसिक पैरामीटर है वो जरूर बताते हैं, और इस पैरामीटर को अच्छे तरह से समझ लोगे तो आपका CIBIL score आप आठ सौ प्लस लेके जा सकते हो। पहला जो पैरामीटर है credit history and repayment behaviour, this contributes the largest portion to your score, about thirty five percent. आपने जो रिपेमेंट कर रहा है हर महीने में लोन ई एम आई, उसके बेसिस में बहुत अच्छा स्कोरिंग बनता है और वहां पे थर्टी फाइव परसेंट तक वेटेज दिया हुआ है। अब कोई भी लेट पेमेंट करते हो, ई एम आई फेल करते हो, तो वहां पे आपका CIBIL score खराब हो जाता है। यहाँ पे P S U bank S M A कर देता है लेट पेमेंट होने से, और यहाँ पे बहुत बुरा तरह से CIBIL score गिर जाता है। तो कभी भी अब लेट पेमेंट मत कीजिए, टाइम टू टाइम पेमेंट करते रहिए। नेक्स्ट है क्रेडिट यूटिलाइजेशन रेशियो। आपका जो क्रेडिट लिमिट है उसके अंदर में आप थर्टी परसेंट तक यूज कीजिए, उससे ज्यादा आप यूटिलाइज किया है तो आप इमीडिएटली पेमेंट कीजिए। यहाँ पे इससे ज्यादा आप यूटिलाइज करोगे तो CIBIL score आपका गिर सकता है। इसके बारे में और भी डिटेल में आगे चल के बताएंगे।
लेंथ ऑफ क्रेडिट हिस्ट्री, आपका जो CIBIL रिपोर्ट है वहां पे आप लोन बहुत ज्यादा टाइम के लिए लिया है, क्रेडिट हिस्ट्री आपका पुराना होगा तो वहां पे भी CIBIL स्कोर बढ़ते हैं। इसकी भी वेटेज है फिफ्टीन परसेंट। आप तुरंत लोन लिया है, आप सोचोगे कि आपका CIBIL score eight hundred plus चला जाएगा, ऐसा नहीं होता है। आपका CIBIL स्कोर पुराना होना चाहिए, वहां पे अच्छा क्रेडिट हिस्ट्री रहना चाहिए। क्रेडिट मिक्स, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। हमारे पास जितना सारा कॉल आता है, जो लोग कहते हैं कि मेरा CIBIL स्कोर सेवन हंड्रेड फिफ्टी तक गया है या तो सेवन हंड्रेड फोर्टी है, फिर भी मैं टाइम टू टाइम रिपेमेंट भी कर रहा हूँ और लोन भी मैंने बहुत ज्यादा लिया हूँ, फिर भी मेरा स्कोर आगे नहीं बढ़ रहा है। जब हम लोग CIBIL रिपोर्ट देखते हैं देखते हैं उन्होंने बहुत ज्यादा ऐप बेस्ड लोन लिया है या तो पर्सनल लोन लिया है, इसमें CIBIL score eight hundred plus नहीं जाएगा। यहाँ पे आपको क्रेडिट मिक्स रहना चाहिए। आपने अनसिक्योर लोन लिया है, कोई ना कोई सिक्योर लोन वहाँ पे रहना चाहिए। अब यहाँ पे हाउसिंग लोन ले सकते हो, गोल्ड लोन ले सकते हो, और यहाँ पे आप क्रेडिट कार्ड भी लोगे तो आपका अच्छा क्रेडिट मिक्स बनता है और आपका CIBIL स्कोर भी एट हंड्रेड प्लस जा सकते हैं। हम लोग बहुत सारा ऐसा केसेस देखा है जिनका CIBIL स्कोर अचानक गिर गया है, थोड़ा बहुत गिरा है मगर गिरा है। क्या होता है, उन लोग लोन लेने के लिए जाते हैं और बहुत ज्यादा जगह में इंक्वायरी कर देते हैं। इंक्वायरी मतलब उन्होंने लोन के लिए एप्लीकेशन कर देता है। जैसे लोन एप्लीकेशन होता है वहां पे हार्ड इंक्वायरी शो करते हैं। कभी कभी ऐसे भी देखा हूँ, कोई ब्रोकर को किसी किसी ने लोन लेने के लिए दिया है तो वहां पे ब्रोकर लोग क्या करते हैं, एक ही साथ बहुत सारा बैंक और एन बी एफ सी में एप्लीकेशन कर देते हैं और शॉर्ट टाइम के लिए इतना ज्यादा इंक्वायरी हो जाता है CIBIL रिपोर्ट में, स्कोर अचानक बहुत ज्यादा गिर जाता है। अब यहाँ पे मैं आप लोगों को कुछ टिप्स देंगे, जिस टिप्स फॉलो करके आप CIBIL स्कोर को एट हंड्रेड प्लस तक ले जा सकते हो, कम से कम सेवन हंड्रेड फिफ्टी प्लस कर सकते हो आसानी से। सबसे पहला है लोन ई एम आई आप टाइमली पेमेंट कीजिए। Try to choose auto debit option. कभी कभी क्या होता है, आपने लोन लिया है बैंक से, जहां पे आपका जो इंटरेस्ट एक्यूमुलेट होता है हर महीने वो आप डिपॉजिट कर देते हो, या तो ई एम आई जो है आप बैंक में जाके पैसा डिपॉजिट कर देते हो। कभी कभी क्या होता है, आप टाइमली पैसा डिपॉजिट नहीं कर पाया है, इसीलिए वहां पे लेट पेमेंट हो जाता है। तो इससे बचने के लिए अब उस अकाउंट को आपका जो पर्सनल अकाउंट है जहाँ पे आप सेविंग करते हो उस अकाउंट के साथ लिंक अप कर दीजिए। जैसे इंटरेस्ट एक्यूमुलेट होगा उस अकाउंट से बैंक ऑटोमेटिकली डेबिट कर लेगा, या तो आपका ई एम आई रहे वो भी वहां से ऑटोमेटिकली डेबिट कर लेगा। तो इसमें आपका लेट पेमेंट होने का झमेला नहीं रहेगा और आपका CIBIL स्कोर भी नहीं गिरेगा। क्रेडिट कार्ड यूटिलाइजेशन, देखिए इसको लेके मैं पहले भी डिस्कस किया हूँ। आपका जो क्रेडिट कार्ड है उसका लिमिट मान लो वन लाख है, यहाँ पे आप थर्टी परसेंट तक ही यूटिलाइज कर सकते हो, जहाँ पे आपका CIBIL स्कोर खराब नहीं होता है, अच्छा रहता है। तो इसके अंदर में आप थर्टी थाउजेंड यूटिलाइज कर सकते हो, मगर किसी महीने आपने ज्यादा यूटिलाइज कर लिया है तो तुरंत आपने पेमेंट कर दीजिए वहां पे। अब ये आप कह सकते हो कि मेरे को जो रिक्वायरमेंट है वो थर्टी थाउजेंड से ज्यादा है, तो इस केस में आप एक काम कीजिए, अब दूसरा कार्ड या तो तीसरा कार्ड भी ले लीजिए और टोटल जो आपको कार्ड रहेगा उसके अंदर में आप थर्टी परसेंट यूटिलाइज करोगे तो भी आपका CIBIL स्कोर खराब नहीं होगा, ऊपर से आपका CIBIL स्कोर इंक्रीज होगा।
Manage your credit responsibility. Prioritize your high interest debt such as credit card, personal loan. Pay the pending due towards your existing loan immediately. Due रहे तो इमीडिएटली आप लोन को रिपेमेंट कर दीजिए। Never go for loan settlement. अब कभी कभी ऐसा होता है किसी का क्रेडिट कार्ड है और टाइमली वो रिपेमेंट नहीं कर पा रहा है तो क्रेडिट कार्ड कंपनी बहुत जल्दी फोन कर लेते हैं, बोलते हैं आपने काफी टाइम से पेमेंट नहीं कर पा रहे हैं, आपको मैं डिस्काउंट दे देता हूँ, तो आप एक ही साथ पैसा डिपॉजिट करके इस कार्ड को क्लोज करवा दीजिए, सेटलमेंट कर लीजिए। तो इस टाइप का ऑफर में आप मत जाइए, क्योंकि सेटलमेंट एक बार हो जाता है तो आपका CIBIL रिपोर्ट परमानेंटली डैमेज होता है। यहाँ पे CIBIL स्कोर बहुत बुरा तरह से गिर जाता है और वहाँ पे इंप्रूव करना भी बहुत मुश्किल हो जाता है। मगर आपके पास फंड क्राइसिस है और उस टाइम पे किसी हाल से आपने पेमेंट नहीं कर पा रहे हैं तो उस केस में आप सेटलमेंट कर लीजिए उस टाइम के लिए, मगर जैसा आपका पैसा अरेंज हो जाता है अब वहाँ पे डिपॉजिट कर दीजिए और ये सेटलमेंट अकाउंट को सेटलमेंट से रिमूव करवा लीजिए, स्टैंडर्ड करवा लीजिए, तो इसमें आपका CIBIL स्कोर इंप्रूवमेंट हो जाएगा। Don't borrow more than you can pay. Obviously आप जितना पे कर पाओगे उतना ही लोन लीजिए, क्योंकि ज्यादा आपने लोन ले लोगे और टाइमली रिपेमेंट नहीं कर पाओगे, कंफर्टेबली रिपेमेंट नहीं कर पाओगे, इसमें क्या होगा, आपका इरेगुलरिटी हो जाएगा और आपका CIBIL स्कोर भी खराब होगा, जहाँ पे इंक्रीज होने का संभावना नहीं रहेगा। Check your CIBIL report regularly. अब CIBIL रिपोर्ट रेगुलरली चेक कीजिए, क्योंकि रिपोर्ट में हमेशा time to time bank update नहीं करते हैं। अपडेट नहीं रहेगा तो आपका CIBIL स्कोर भी इंक्रीज नहीं होगा। कभी कभी टेक्निकल प्रॉब्लम से दूसरा किसी का लोन अकाउंट में दूसरा किसी कस्टमर का अकाउंट में चला आता है, टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से ऐसा होता है, मगर उस कस्टमर का कोई लोन डिफॉल्ट रहेगा तो वो रिपोर्ट में चला आता है तो स्कोर भी बहुत बुरा तरह से गिर जाता है। हमने ये भी देखा है किसी कस्टमर का CIBIL स्कोर सेवन फिफ्टी है और डेटा मिक्सिंग की वजह से किसी कस्टमर और दूसरा कोई कस्टमर का लोन उनका रिपोर्ट में चलाया है तो वहां पे तुरंत उनका CIBIL स्कोर सेवन फिफ्टी से सिक्स फिफ्टी हो चुका है। तो ऐसा प्रॉब्लम भी होता है, इसलिए आपको रेगुलरली चेक करना चाहिए। और ऐसा प्रॉब्लम हो जाता है तो इसमें आप CIBIL में डिस्प्यूट रेस करके रिपोर्ट रेक्टिफिकेशन कर सकते हो, स्कोर को वापस लेके आ सकते हो। कैसे आप CIBIL में डिस्प्यूट रेस करोगे, मेरा ये वाला वीडियो देख सकते हो, यहाँ पे मैं डिटेल में बताया हूँ। सिर्फ CIBIL में आप कैसे डिस्प्यूट रेस करोगे ऐसा नहीं है, इसके अलावा एक्सपीरियन, थ्री फाइव मार्क, इक्विफैक्स, वहाँ पे भी आप कैसे कंप्लेन करोगे उसके लिए मेरा कंप्लीट ट्यूटोरियल है। उस ट्यूटोरियल का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में देके रखा हूँ, वहाँ पे जाके आप देख सकते हो और आपका रिपोर्ट आप खुद ही रेक्टिफिकेशन कर सकते हो। CIBIL रिपोर्ट रेक्टिफिकेशन करना जरूरी है, क्योंकि CIBIL रिपोर्ट को आप रेक्टिफिकेशन नहीं करोगे तो स्कोर भी आपका इंप्रूवमेंट नहीं होगा। अब ज्यादा इंक्वायरी एक ही टाइम में मत कीजिए, जो मैं पहले ही बता चुका हूँ। अब ज्यादा इंक्वायरी करोगे तो CIBIL स्कोर आपका इंप्रूवमेंट नहीं होगा, गिर भी सकते हैं। देखिए एक दो इंक्वायरी में CIBIL स्कोर गिरता नहीं है, मगर एक साथ बहुत ज्यादा इंक्वायरी कर लेते हो तो CIBIL स्कोर बहुत बुरा तरह से गिर सकता है। Diversify your credit portfolio. आपका सिर्फ सिक्योर लोन है तो उसमें आप अनसिक्योर लोन लीजिए। आपका सिर्फ अनसिक्योर लोन है तो वहाँ पे आप कोई सिक्योर लोन लीजिए, आपका घर मॉर्गेज करके लोन ले सकते हो, उसमें आपका CIBIL स्कोर बहुत बढ़ सकता है। मगर ऐसे आप कह सकते हो कि मैं मेरा घर मॉर्गेज नहीं करना चाहता हूँ, तो उस केस में आपके पास गोल्ड रहे तो वो भी मॉर्गेज करके आप लोन ले सकते हो। यहाँ पे भी स्कोर बहुत अच्छा तरह से इंक्रीज होता है। Keep your older account open.
आपका पुराना कोई अकाउंट रहे तो उसको आप तुरंत क्लोज मत कीजिए। कभी कभी ऐसा देखा जाता है कि पाँच साल दस साल पुराना कोई अकाउंट है जहाँ पे ई एम आई भी बहुत कम है और आउटस्टैंडिंग कम बचा है, तो किसी किसी ने ये सोचता है चलो इस अकाउंट को एक ही साथ पेमेंट करके क्लोज कर देता हूँ। देखिए, इस अकाउंट को आप कंटिन्यू करोगे तो आपका CIBIL रिपोर्ट में स्कोर में एक बहुत अच्छा इम्पैक्ट देता है, तो इसको जरूरत ना हो तो क्लोज मत कीजिए। मैंने ऐसे भी देखा हूँ किसी का ओवरड्यू हो चुका है तो उन्होंने वो बता रहा है कि नहीं पूरा अकाउंट को मैं क्लोज कर देता हूँ, तो इसको झमेला यहाँ पे खत्म कर देता हूँ। मगर इस अकाउंट को आप तीन साल से कंटिन्यू करोगे, रिपेमेंट जो हिस्ट्री होता है वहाँ पे थर्टी सिक्स मंथ के लिए दिखाता है और पुराना जो आपको नेगेटिव हिस्ट्री है वो वहाँ से हट जाता है। इसमें आपका CIBIL रिपोर्ट भी क्लीन होता है और आपका स्कोर भी इंप्रूवमेंट होता है। तो जरूरत ना हो तो उस अकाउंट को आप क्लोज मत कीजिए, regularly time to time payment करते रहिए, इसमें आपका CIBIL स्कोर इंक्रीज होगा। Take a credit builder loan, ये एडवाइस उन लोगों के लिए है जिनका CIBIL स्कोर खराब है। उन्होंने एक सिक्योर क्रेडिट कार्ड ले सकते हैं, गोल्ड लोन ले सकते हैं, कंज्यूमर लोन ले सकते हैं। इसको टाइम टू टाइम पेमेंट करेगा तो स्कोर इंप्रूवमेंट हो जाएगा। अब जिनको गारंटी दे रहा है उन्होंने टाइमली पेमेंट कर रहा है कि नहीं, ये जरूर मॉनिटर कीजिए, क्योंकि उन्होंने पेमेंट नहीं करेगा तो आपका CIBIL स्कोर खराब हो जाएगा। मैं हमेशा ये रिकमेंड करता हूँ, आपका कोई घर वाले हैं तो उनको आप गारंटर बनिए, मगर बाहर का कोई हो, आपका दोस्त हो, गारंटर मत बनिए। क्योंकि मैंने ये बहुत सारा ऐसा केस देखा हूँ, दोस्त को गारंटी दिया है लोन लेने में, वहाँ पे दोस्त पेमेंट नहीं किया, उनका CIBIL रिपोर्ट खराब हुआ है परमानेंटली, उसके वजह से कभी भी उनको लोन नहीं मिल रहा है। तो ये गारंटी सोच समझ के दीजिए और जरूर मॉनिटर करते रहिए। एक हर्ष रियलिटी है, हर किसी को eight hundred plus CIBIL score नहीं जा सकते हैं, क्योंकि जिनका CIBIL रिपोर्ट पहले से ही खराब हुआ है, जिन्होंने पहले डिफॉल्ट किया है, लोन सेटलमेंट किया है, लेट पेमेंट बहुत ज्यादा है, CIBIL स्कोर पाँच सौ पचास या तो छह सौ से नीचे हो गया है, उनका CIBIL score आठ सौ प्लस लेके जाना बहुत मुश्किल है। मगर जितना सारा मैंने टिप्स दिया हूँ, ये टिप्स आप फॉलो करोगे तो जरूर आपका CIBIL score सात सौ पचास प्लस भी जा सकते हैं, जहां पे आपको आसानी से लोन मिलेगा आगे चल के। CIBIL रिपोर्ट आप कैसे इंक्रीज करोगे उसके बारे में मैंने डिटेल में बताया हूँ। इसके बाद भी आपका मन में कोई सवाल है, कोई डाउट रह गया तो आप नीचे जरूर कमेंट कीजिए, मैं हर कमेंट का आंसर करता हूँ। आपका CIBIL रिपोर्ट खराब है, स्कोर कम है, जिसकी वजह से आपको लोन नहीं मिल रहा है और आप CIBIL रिपोर्ट को रेक्टिफिकेशन भी नहीं कर पा रहे हैं, तो उस केस में आप हमें भी कॉन्टैक्ट कर सकते हो। हम लोग CIBIL रिपोर्ट रेक्टिफिकेशन करते हैं, स्कोर को इंप्रूवमेंट करते हैं। हमारा हेल्पलाइन नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, इसी नंबर पर आप कॉन्टैक्ट कीजिए। ये नंबर सुबह दस बजे से लेके शाम को आठ बजे तक ओपन रहता है और मंडे से लेके सैटरडे तक ओपन रहते हैं, तो किसी भी टाइम में आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो। अभी वीडियो रात में देख रहे हैं तो उस केस में आप हमें व्हाट्सअप भी कर सकते हो, मेरा टीम नेक्स्ट डे आपको कॉन्टैक्ट कर लेगी। मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो जरूर लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं ऐसे ही CIBIL score related, loans related videos regularly बनाता हूँ, ताकि उस वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास चला जाए। हाँ, जरूर बेल आइकन को दबा दीजिए। वीडियो एंड तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।